हेलो फ्रेंड्स के रोल में आसरी का एक वर्फिस बहुत बहुत स्वागत हैं आज मैं इस वीडियो के माध्यम से निट्रोलीन बी सीरप निट्रोलीन बी के सीरप भी आते हैं और निट्रोलीन बी के टेबलेट भी आते हैं तो आज मैं इसी निट्रोलीन भी के बारे में बात करने वाले हैं जानेंगे कि इसके क्या-क्या फाइदे हैं और इसे कई से उपयोग में लेना है तो इन सारी चीजों पर मैं आज बात करने वाला हूं अगर आपको अच्छे से जनकारी चाहिए तो आप मेरे साथ वीडियो क के अंतक बने रहें ताकि आपको अच्छे से जनकारी मील सके तो वीडियो सुरू करने से पहले स्वास्त के परती जागुप रहने के लिए सब्स्राइब कीजिए हमारा चैनल क्यों रोल और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को दवाना ना भूल तो चलिए आज का वीडियो सुरू करते हैं निट्रोलीन भी सीरप में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें मल्टी विटामिन्स के मात्रा भरपूर होते हैं जो कि इसमें फाइट में घुलने वाले बिटामिन ए बिटामिन डी बिटामिन ए और बिटामिन के एवं पानी में घुलन सिन बिटामिन ए बिटामिन बी बिटामिन 6 बिटामिन 12 और बिटामिन सी जिसको फॉलिक एसीड और पैंतो थाइनिक एसीड नियासीन और बायोटि होते हैं मल्टी विटामिन एक बिशिश्च स्वास्त की इस सिती में या फिर सामान जरूरतों के लिए इस्तमाल किया जा सकता है जैसे की जरूरत है अगर जोडो नाखून बाल त्वचा और मस्तिस्क स्वास्त के रुप में आते हैं तो इन सारी चीजों के लिए मल्टी विटामिन बहुत ही अवस्यक है क्योंकि मल्टी विटामिन इन सारी चीजों में बहुत सहायक होते हैं यकिस प्रका सहायक होते हैं तो पाला यह ज्यादा पुराना बीमारी सहीर में बिटामिन के निम्न अस्तर की रोक्ताम करता है दूसरा अपने सहीर को दीन भर काम करने के आवस्चक सभी महत्पून पोशक तत्वों की आपपूर्ती करता है तिसरा तच्चा के स्वास्त बाल बनावट बालों के जढ़ने को रोकने में सुधार करता है चवठा संजुक्त स्वास्त में सुधार और चोट के जोखिम से बचाता है और हड्यों का विकास करता है पाच मा परतिरच्छा ये कागरता सहीर उर्जा का अस्तर बहाने का काम करता है छठा और लास्ट बजन घटाने में भी या बहुत सहायक है तो दोस्त आप लोगों ने जाना कि लिट्रोलीन भी सीरप के कितने सारे फाइदे हैं और इसमें कितने भरपूर मात्रा में मल्टी बिटामिन से मवजूद होते हैं आप सभी लोग जानते होंगे कि हमारे सहीर के लिए मल्टी बिटामिन पोसक कितने आवस्यक है अब हम जान लेते हैं कि निट्रोलीन भी सीरप के दूस परभाव क्या है तो सबसे पहले बात करें तो इसमें भरपूर मात्रा में मल्टी बिटामिन से कोई दूस परभाव हो सकते हैं जी नहीं मल्टी बिटामिन की कोई साइड इफेक्ट का अभी तक कोई उलेकनिये किसी भी किताब या किसी जगा नहीं किया गया है निट्रोलीन भी सीरप में लैक्टिक एसिट मुझूद होते हैं जिसका दूस्परभाव कुछ देखने को मिलता है जैसे कि कुछ रोग्यों को बहुत से लचनों का अनुभव हो सकता है जब तक कि उन्हें दावा का उप्यों करने की आदत ना हो जाए 21 रूप में दूस्परभाव हो सकता है पहला यह है काले या भूरे रंग के धब्बे या छिलना टाइप हो जाना दूसरा जलन या खुजली होना तिसरा घाव का चिन पढ़ जाना चौठा लाली सा आपके तोचा पर दिखाए देना तो इन सारी चीजों का लाक्टिक एसिड के कारण आपको दूस परभाव देखने को मिल सकते हैं लेकिन जाएतर ऐसा नहीं होता है निट्रोलीन भी सीरप के और भी कुछ लच्णों का उपचार किया जा सकता है जैसे कि अवरती या लगतार सर्दी या सास लेने में तकलिफ हो रही है तो आप उस इस्तिती में भी आप निट्रोलीन भी सीरप का इस्तमाल कर सकते हैं दूसरा थाकान या सूस्ती की लगतार समभना हो रही है तो आप इस इस्तिती में भी आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं तिसरा बजन कम करने या बजन बढ़ाने में आपको प्रोलम हो रही है तो आप इसे इस्तमाल कर सकते हैं चौठा और लास्ट गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल या जननांग कैंडीड आसीस जैसे अक्सर खमीर संक्रमन आपको है तो आप उस इस्तिती में भी निट्रोलीन भी सीरप का इस्तमाल करेंगे तो आपको इसे रहात देखने को मिलेगी साथ में मोटापे के साथ इन लचनों का उपचार किया जा सकता है जैसे कि अस्तमान बजन हो जाना या पौट पेट की तरह दिखना तो आप इस प्रोबलम में भी आप निट्रोलीन भी सीरप के सहाईता से आप इसे स्वल्ब कर सकते हैं निट्रोलीन भी सीरप के बहुत सारे फाइदे हैं जैसा कि यह मुहासा ठंडा होट और पायरंबिक जूरियां दिखाई देना और असमान बनावट पाइच तोचा पर सुखा पन या धूंदला पन हो जाना और बात करें तो डार का स्पोर्ट या हाइपर पिग्मेंटेशन हो जाना अब हम बात करते हैं नुट्रोलीन भी सीरप का उप योग कैसे करना है आपको सुभा साम एक एक चमच आप इसका सेवन कर सकते हैं या आप अपने डाक्टर से इसका एडवाईस साथ में ले सकते ह अगर मैं ले ले सीरप जो की साथ हमेल का आता है मार्केट में तो उसी के प्राइस के बारे में बात करें तो इसकी प्राइस से 44 रुपीज है यानि 44 रुपया इसकी प्राइस है अगर आप इसे ख़ईदना चाते हैं तो आप किसी भी मेडिकलर स्टोर से आप इसे कर सकते हैं तो फ्रेंड्स मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको निट्रोलीन भी सीरप के बारे में पूरी जनकारी देने का परियास किया हूं कि इसके क्या-क्या फाइदे है इसे कैसे परियोग में लेना है और इसके प्राइस क्या होते हैं मुझे उमीद है कि यह से रिलेटेड वीडियो बहुत सारे लाता हूँ तो चलिए फीन मिलते हैं इसी तरह के वीडियो के सब्सक्राइब